आप देख रहे हैं कर्मचारियों और सरकारी योजनाओं से चुड़ी खबरों का आपका अपना चैनल एंप्लोई खबर मसकार दोस्तों Employee Khabar Channel के इस नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर सेखबर स्वागते दोस्तों आज के इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करने वाले है छोटे वेपारियों के लिए पेंसन योजना के बारे में भारत सरकार स्रम एम रोजगार मंत्राले के तरब से य लोगसभा में इस योजना के बारे में विस्तरत जानकरी दी गई है स्री संतोस कुमार गंगरवार जी के द्वारा यहाँ पर प्रशन संख्या 339 3379 के तहत स्री विजय कुमार जी के कुछ सवालों के जवाब देती हुए यहाँ पर स्रम मंत्री की तरब से छोटे वेपारि के लिए नई पेंसन योजना के अंतरगत पातरता यहाँ मापदंड क्या है क्या सरकार एक राश्टी व्यापारी कल्यान बोर्ड इस्थापित करना चाहती है ताकि छोटे किसानों को समस्याओं का समाधान किया जा सके देश में अब तक NPS के अंतरगत सामिल किये गई और उनका जो है राजजवार बेवरा क्या है सरकार द्वारा सभी छोटे व्यापारियों को अब तक के जो लाभनवित किया जाने की संभावना है अब तक उनको जो है लाभनवित किया जा सकता है इस तरह के सवाल यहाँ पर जो छोटे व्यापारियों के लिए पेंसन बगत 3.0 व्यापरियो अब यहाँ पर जो है लाग करोड क्या था वो यहाँ पर प्रदर्शित नहीं किया गया है दुकानदारों और स्वय नियोजित व्यक्तियों को व्रद्धा अवस्ता संटरक्षन प्रदान करने के लिए दिनांक 12.09.2019 को व्यापरियो दुकानदारों और स्वय नियोजित व्यक्तियों जिसका यूजना का नाम यहाँ पर रखा गया है प्रदान मंत्री लगु व्यापरी मानधन योजना अश्टी पेंसन योजना जो एक NPS होती है उसका सुबाराम्ब किया गया है यहाँ स्वेच के माध्यम से यहाँ पर नामांकन किया जाता है तता इसके अलावा पात्र विक्तियों का नामांकन www.manandhan.in के पोर्टल पर जाकर भी इसके माध्यम से भी किया जा सकता है अठारा से चालिस वर्स की आयू समो के वैपारी जिनकी वार्सिक कारोबारी आए 1.5 लाग करोल रुपई से अधिक नहीं है तता करमचारी भविश्यनिदी शंगटन, करमचारी राजजी बीमा निगम, राश्टी पेंसन इसकीम और P.M.S.Y.N. के प्रदान मंत्री स्रम य अंसदान दे होता है तथा केंदर सरकार द्वारा समान अंसदान का भुकतान किया जाता है। सुधार के उद्देश से दिनांक 29.7.2019 को राजपत्र अधिसूचना के जो समवर्ग 220 के माध्यम से राश्टी व्यापारी कल्यान बोर्ड गठित किया है। वरिष्ट इस तर पर मंत्रालाय में नियमित रूप से की जा रही है। तो इस तरह से जो यह लगु व्यापारी मानधन पेंसन योजना है। इसमें 18-40 वर्स की आयू विक्ति की होनी चाहिए। अभी तक्रीवन 3 लाख वैपारीों को इसका लाप यहाँ पर मिल चुका है। जो 12.09.2019 से यह योजना प्रदान मंत्री लगो वैपारी मानधन योजना चालू हो चुकी है। इसके लिए आप जो है CAC Center भारत के किसी भी CAC Center और www.manadhan.in से जाकर जो है अपना registration करा सकते हैं। साथ ही इसके जो नियम है उसके अंतरगत आपकी अंतरगत आपकी आमदानी 1.5 करोड रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। करमचारी भविष्यनिती संगतन राज्य बीमा निगम राष्टी पेंसनी स्कीम और प्रदान मंत्री सरमयोगी मानधन योजना और आप जो है करदाता नहीं होना चाहिए इसके अलावा जो है इसमें आपको 50% रुपए 50% अंसदान आपको करना होगा उतना ही अंसदान यह मानधन पेंसन योजना जो कि छोटे वैपारियों के लिए यहां पर जारी की गई है तो छोटे वैपारी लोग जो है इससे काफी यहां पर लाब उठा सकते है इस योजना के बारे में विस्तार से यहां पर स्रम मंत्री जी ने खुद लोकसभा में 9 दिसंबर को यहां पर बताया है तो इस योजना के बारे में जानकरी आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें सेर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसे सी जानकरी के साथ तब तक के लिए जय हैंद जय भारत